ममता की चहेती पर कसा शिकंजा, पश्चिम बंगाल में ताबड़तोड़ छापेमारी, महुआ मोइत्रा पर फिर गिरी गाज, ईडी CBI की रेड से मचा हड़कंप। नमस्कार, मैं हूं साइमा और आप देख रहे हैं टर्निंग पॉइंट। पश्चिम बंगाल में एक बार फिर से ईडी CBI ने डेरा डाल लिया है और ममता बनर्जी की चहेती मानी जाने वाली महुआ मोइत्रा पर जबरदस्त शिकंजा कसा है, जिससे बंगाल की सियासत में घमासान मचा हुआ है। एक तरफ दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को ईडी ने गिरफ्तार किया, तो वहीं दूसरी तरफ अब ममता बनर्जी की करीबी महुआ मोइत्रा पर भी गाज गिरी है और कई ठिकानों पर CBI का चाबुक चल रहा है। टीएमसी नेता महुआ मोइत्रा से जुड़े कई ठिकानों पर CBI ने छापेमारी की है और ये कार्रवाई पैसे लेकर सवाल पूछने यानी कैश फॉर क्वेरी से जुड़े मामले में हुई है। जांच एजेंसी कोलकाता के साथ कई ठिकानों पर छापेमारी कर रही है। 21 मार्च को उनके खिलाफ CBI ने रेगुलर केस दर्ज किया था और दिल्ली से CBI की एक टीम महुआ के पिता के दक्षिण कोलकाता के अलीपुर इलाके में मौजूद फ्लैट पर पहुंची। लोकपाल ने पैसे लेकर सवाल पूछने के मामले में CBI को महुआ मोइत्रा के खिलाफ मामला दर्ज करने का आदेश दिया था। लोकपाल ने CBI को निर्देश दिया कि महुआ मोइत्रा के खिलाफ भ्रष्टाचार निरोधक कानून के तहत मामला दर्ज कर जांच की जाए। इसके साथ ही लोकपाल ने जांच एजेंसी को 6 महीने के भीतर ही रिपोर्ट देने को भी कहा है। लोकपाल ने अपने आदेश में कहा कि रिकॉर्ड पर मौजूद पूरी जानकारी का सावधानी से मूल्यांकन करने के बाद कोई संदेह नहीं रह जाता है कि महुआ के खिलाफ लगाए गए आरोप, जिनमें से अधिकांश में ठोस सबूत हैं, उनके पद को देखते हुए बेहद गंभीर प्रकृति के हैं। इस वजह से हमारी राय में सच को स्थापित करने के लिए गहन जांच जरूरी है। प्रासंगिक समय पर आरपीएस यानी प्रतिवादी लोक सेवक की स्थिति को देखते हुए ये जरूरी हो जाता है कि एक लोक सेवक अपने पद पर रहने के दौरान कर्तव्यों के निर्वहन में ईमानदारी बरते। लोकपाल ने अपने आदेश में यह भी कहा कि एक जनप्रतिनिधि के कंधों पर जिम्मेदारी और बोझ अधिक होता है। ये हमारा कर्तव्य है और अधिनियम का आदेश है कि उन भ्रष्टाचार और भ्रष्ट प्रथाओं को जड़ से खत्म करने के लिए सभी प्रयास किए जाएं जो अनुचित लाभ, अवैध लाभ या फिर लाभ और बदले में लाभ जैसे पहलुओं को अपने दायरे में लाते हैं। भ्रष्टाचार एक ऐसी बीमारी है जो इस लोकतांत्रिक देश की विधायी, प्रशासनिक, सामाजिक और आर्थिक कार्य प्रणाली पर प्रतिकूल प्रभाव डाल रही है।
क्या है कैश फॉर क्वेरी मामला? कैश फॉर क्वेरी हिंदी में कहें तो पैसे लेकर सदन में सवाल पूछना, इसका एक प्रोसेस है। लोकसभा की कार्रवाई जब शुरू होती है पहला घंटा और राज्यसभा में दोपहर 12 बजे के बाद सवाल पूछने के लिए समय नियत किया गया है। इस समय को प्रश्नकाल के नाम से भी जाना जाता है। सवालों के जरिए जनप्रतिनिधि अपने इलाकों के बारे में सरकार तक बात पहुंचाते हैं या राष्ट्रीय महत्व के मुद्दों पर भी सवाल पूछा जाता है। जिस मंत्रालय से सवाल जुड़ा होता है उस विभाग का मंत्री जवाब देता है। सवाल पूछने के लिए सांसद पहले लोकसभा के महासचिव को एक नोटिस देता है जिसमें सवाल का जिक्र होता है। टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा की संसद सदस्यता रद्द हो गई है। कैश फॉर क्वेरी मामले में लोकसभा की एथिक्स कमेटी ने उनकी सदस्यता खत्म करने की सिफारिश की थी। दरअसल 22 मार्च को कमेटी की रिपोर्ट पर लोकसभा में चर्चा हुई और संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने महुआ की सदस्यता रद्द करने का प्रस्ताव रखा। प्रस्ताव पास होने के बाद महुआ की संसद सदस्यता रद्द हो गई। सदन में चर्चा के दौरान 2005 की कैश फॉर क्वेरी मामले का भी जिक्र उठा, जब लोकसभा के 10 और राज्यसभा के एक सदस्य को निष्कासित कर दिया गया था। महुआ पर आरोप लगा कि उन्होंने उद्योगपति दर्शन हीरानंदानी से महंगे उपहार के एवज में उनकी तरफ से संसद में सवाल पूछे थे। इतना ही नहीं, उन पर यह भी आरोप है कि उन्होंने अपने संसदीय लॉग इन आईडी और पासवर्ड को भी हीरानंदानी को बता रखा था ताकि वो सीधे सवाल पूछ सके। मामले को बीजेपी सांसद विनोद कुमार सोनकर की अध्यक्षता वाली एथिक्स कमेटी देख रही थी। कमेटी ने 9 नवंबर की बैठक में मोइत्रा को पैसे लेकर सदन में सवाल पूछने के आरोपों में लोकसभा से निष्कासित करने की सिफारिश वाली रिपोर्ट को स्वीकार किया था। कमेटी के 6 सदस्यों ने रिपोर्ट के पक्ष में मतदान भी किया था। दरअसल झारखंड से बीजेपी के सांसद निशिकांत दुबे ने लोकसभा स्पीकर को पत्र लिखकर यह आरोप लगाया कि महुआ ने कैश गिफ्ट के लिए संसद में सवाल पूछे थे। बिजनेसमैन दर्शन हीरानंदानी से रिश्वत लेकर ये सवाल पूछे गए थे। महुआ ने अडानी ग्रुप के खिलाफ सवाल संसद में पूछे और दर्शन हीरानंदानी को लाभ पहुंचाने की कोशिश भी की गई। निशिकांत दुबे ने लोकसभा अध्यक्ष से Trinamool Congress सांसद महुआ मोइत्रा को तत्काल निलंबित करने की मांग की थी। बीजेपी सांसद ने ये शिकायत एडवोकेट जय अनंत देहाद्रई उन्हें लिखे गए पत्र के आधार पर दर्ज कराई। वहीं दूसरे मामले में टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा ने कहा कि वो किसी भी तरीके की जांच का स्वागत करती हैं। दरअसल आरोप है कि सवाल पूछने के बदले हीरानंदानी ने महुआ को कैश और गिफ्ट दिए थे। दर्शन ने 2019 का चुनाव लड़ने के लिए महुआ को 75 लाख रुपए भी दिए थे। दर्शन ने महुआ को महंगे आईफोन भी दिए थे। दर्शन ने महुआ को आवंटित सरकारी आवास की मरम्मत भी कराई थी और आरोप ये भी है कि महुआ ने दर्शन को अपने लोकसभा अकाउंट का एक्सेस दिया था, जो काफी ज्यादा गंभीर था। सवाल या तो दर्शन ने खुद पोस्ट किए या दर्शन के कहने पर महुआ ने पोस्ट किए थे। 2019 से 2023 के बीच में पूछे गए 61 सवालों में से 50 सवाल हीरानंदानी के कहने पर पूछे गए थे। कैश के बदले सवाल आईपीसी 120 ए के तहत अपराध है और उसके तहत पहले भी कई सांसदों की सदस्यता गई है। बीजेपी सांसद ने महुआ के खिलाफ जांच कमेटी बनाने की मांग की। जांच कमेटी की रिपोर्ट आने तक महुआ को सस्पेंड करने की भी मांग की गई थी। निशिकांत दुबे ने एडवोकेट जय आनंद देहाद्रे की चिट्ठी के आधार पर ये पूरी शिकायत की। 2021 में दर्शन ने महुआ को 2 करोड़ रुपए दिए। 2 करोड़ रुपए इंटरनेशनल मीडिया में अडानी और पीएम मोदी को निशाना बनाने के लिए दिए गए थे। जुलाई 2019 में दर्शन के पीए ने महुआ के घर अडानी के खिलाफ डोजियर पहुंचाया। अडानी पर महुआ के आरोपों की झलक हिंडनबर्ग रिपोर्ट में भी नजर आती है। सवाल पीएम मोदी और अडानी ग्रुप को टारगेट करने के लिए पूछे गए थे और ये सवाल हीरानंदानी के हितों से जुड़े थे। दर्शन हीरानंदानी रियल एस्टेट के बड़े कारोबारी निरंजन हीरानंदानी के बेटे और real estate businessman Hiranandani group के होने वाले सीईओ हैं। एनर्जी, शिक्षा और हेल्थ केयर में भी इनके कारोबार हैं। नवंबर 2017 में पैराडाइज पेपर में इनके ऊपर आरोप लगे थे। एनडीटीवी ने हीरानंदानी से भी इस मुद्दे पर बात की थी तो उनके प्रवक्ता ने कहा था कि आरोप गलत है, हम कारोबार करते हैं, राजनीति नहीं। हम देश की भलाई के लिए सरकार से मिलकर काम करते रहे हैं और करते रहेंगे। इतना ही नहीं, एक तरफ तो महुआ मोइत्रा को लेकर CBI ने शिकंजा कसा है, तो वहीं दूसरी तरफ शिक्षक भर्ती घोटाले में भी ईडी का हंटर चल रहा है। दरअसल पश्चिम बंगाल के कैबिनेट मंत्री चंद्रनाथ सिन्हा के आवास पर ईडी ने छापेमारी की है और यहां से 40 लाख का कैश भी जब्त किया है। ईडी सूत्रों के मुताबिक मंत्री कैश का स्रोत नहीं बता पाए। सबूत जुटाने के लिए ईडी ने उनका मोबाइल फोन भी जब्त कर लिया है। दरअसल आपको बता दें कि शिक्षक भर्ती घोटाले के मामले में ईडी ने मंत्री चंद्रनाथ सिन्हा के बीरभूम के बोलपुर में मौजूद आवास के साथ-साथ कई जगहों पर छापेमारी की। मैराथन छापेमारी और पूछताछ करीब 13 घंटे तक चली और बाद में खत्म हो गई। ईडी की टीम ने फिर चंद्रनाथ सिन्हा के आवास में दाखिल हुए और ईडी के सूत्रों के मुताबिक ईडी को टीएमसी यूथ विंग के नेता कुंतल घोष के पास से एक रजिस्टर बरामद मिला था। उस रजिस्टर से उन्हें चंद्रनाथ सिन्हा का नाम मिला। शिक्षक भर्ती घोटाले में कुंतल घोष को ईडी ने पहले ही गिरफ्तार किया था। ईडी ने बिजनेसमैन प्रसन्ना रॉय को कोलकाता के सीजीओ कॉम्प्लेक्स में पूछताछ के लिए बुलाया था और 11 घंटे की लंबी पूछताछ के बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। सूत्रों का ये दावा है कि उन्होंने शिक्षक भर्ती घोटाले में उम्मीदवारों और पूर्व शिक्षा मंत्री के साथ कई नेताओं के बीच में बातचीत में अहम भूमिका निभाई थी और पिछले साल प्रसन्ना को CBI ने गिरफ्तार किया था, लेकिन उन्हें सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिल गई थी। कलकत्ता हाईकोर्ट की तरफ से पारित आदेश के बाद ईडी और CBI दोनों एजेंसियां कथित शिक्षक भर्ती में हुई अनियमितताओं की जांच कर रही है। जांच के दौरान प्रसन्ना रॉय का नाम भी सामने आया था, जिसके बाद पिछले साल ही दिसंबर में प्रवर्तन निदेशालय ने शिक्षक भर्ती घोटाला मामले में कोलकाता में चार्टर्ड अकाउंटेंट व्यापारियों के साथ बाकी लोगों के घर और ऑफिस पर छापेमारी की थी। और इसी मामले में आरोपी पूर्व शिक्षा मंत्री पार्थ चटर्जी और कई Trinamool Congress के नेता, राज्य शिक्षा विभाग के अधिकारी जेल में हैं। यानी कुल मिलाकर के अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद ईडी और CBI की सुई अब पश्चिम बंगाल की तरफ घूमती हुई नजर आ रही है। आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताइए। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए capital TV के साथ। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।